अगर आपका भी बार-बार true balance application पे यहां पे loan reject हो रहा है या आपने 2-3 बार true balance application पे loan यहां से apply किया था और instant आपका loan यहां पे reject हो चुका है तो आज में आपको यह कैसी trick पताऊंगा अगर आप इस trick को यहां पे इस application पे follow करते हो तो 100% आपका यहां पे loan approval हो जाएगा और हो जाए पर जैसी आप यहां पर true balance application पे loan के लिए apply करते हैं instant आपका loan वहां पे decline हो जा रहा है तो यहां पे देख सकते हैं तीन से चार बर मैं इस application पे loan के लिए apply कर चुका हूं तो जैसी मैं loan के लिए apply करता हूं तो जो मेरा symbol score है वो भी यहां पे काफी अच्छा है और यह मैं आपको आखों के सामने इस loan को यहां पर apply करूंगा और आपको जो loan है इसको approval करके भी दिखाऊंगा कैसी हम इस loan को यहां पर अप्रूबल कर सकते हैं तो यहां पे जब भी आप loan के लिए apply करते हैं तो कुछ आपको यहांप बातों का धियान डखना होता है कि कि कितनी income कैसे आपको loan के लिए apply करना तो यहाँ पे मैंने जैसी loan के लिए apply किया तो instant मुझे आपके पूरे 7000-8000 पे की यहाँ पे limit मिल चुकी है तो यहाँ पे देख सकते आपको एक option मिलेगा यहां पे apply for the level up loan और नीचे मिलेगा आपको cash up loan और नीचे मिलेगा आपको Only KYC loan यहां पे जो हमारा loan मतलब की जो reject हुआ था तो यहां पे यह वाला loan मेरे यहां पे reject हुआ था और मैं इसी loan को यहां पे आपके सामने इसको apply करके यहां पे दिखाऊंगा तो यहां पे आपको apply तो यहां पे देख सकते हैं जो मेरा लोन यह पिए अप्लाई किया किया तो यहां पे देख सकते हैं तो सबसे पहले में आपको यह बता दू अगर आप्लीकेशन पे लों के लिए apply करते हैं तो जब भी आपको loan के लिए apply करना है को जो अपने income डालनी है कम से कम 30-35,000 और आपको यहाँ पर income डालनी है और आपको यहाँ पर 10-15,000 पर की income यहां पर शम्मिट करते हैं तो उस case में हो सकता है कि आपको इस application से आप your loan ना मिले तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपनी यहाँ पे KYC करी तो उसके बाद यहाँ पे जो eligibility चेक होई उसके बाद बुझे approval यहाँ पे थोड़ी देर में यहाँ पी मिल जाएगा और कम से कम आपको 25-30 जारगी ही यहाँ पे income डालनी है अब जो second step आपके जो follow करना है तो जब भी आप true balance application पे loan बार बार यहाँ पे apply करना है और आपको बार बार यहाँ पे reject हो जा रहा है तो आपको यहाँ पे कुछ time इसको यहाँ पे wait करना है तो कुछ time wait करने का मतलब यहा जैसे आपने loan के लिए apply किया और आपको दुबारा से option पे apply करने का मिल रहता आपको loan वहाँ से apply नहीं करना तो कुछ time आपको wait करना है जैसे कि यहाँ पे एक मंद के लिए wait करना है और एक मंद के बाद आप दुबारा से loan के लिए apply करेंगे तो आपको civil score भी आपे increase होगा और आपके यहाँ जो limit है वो भी आपको मिल जाएगी और आपका जो जहाँ पे loan बार-बार decline हो रहा है वो भी आपका जो loan बार-बार यहाँ पे decline नहीं होगा तो यहाँ पर इसी methods से मैंने अपने loan को यहाँ पर approval किया है तो यहाँ पर देख सकते हैं आपर यहाँ लिखा व क्योंकि ज्यादा तरह यहाँ पर मंतिली इंकम चैक होती है तो उसके basis के ओपर यह आपको true balance अप्लिकेशन से यहाँ लोन मिलता है तो जैसी मेरा लोने पर पूरसीट से हटेगा इंस्टेंट मुझे आप लिमट मिल जाएगी इसी methods से आपनी अपनी लिमट को यहाँ पर अ